आज हम लोग पढ़ेंगे एक्जामपल नमबर 14 जो की बहुत ही इंपोटेंट कोचन है देखिए क्या है कोचन देखिए कोचन प्रूब एट कोटे माइनस कोचे बटा कोटे प्लस कोचे इसकल टू कोचे के माइनस वन बटा कोचे के प्लस वन तो इसको बोला जाता है लहस और इसको बोला जाता है अरहस आप जानते हैं तो हम लहस से अरहस को प्रूब करेंगे तो सबसे पहले लिख कि अगर कोचन आपको साइन या कोश में नहीं है तो पहले उसको साइन या कोश में बदलने का प्रयास करेंगे तो देखिए आप जानते हैं कोट का फर्मूला का होता है कोट का फर्मूला था है कोट थिटा का कोश थिटा बटा साइन थिटा तो कोट के जब अपर हम लिख सकते हैं कोट थिटा बटा साइन थिटा तो देखिए कैसे यहाँ पर लिखेंगे कोस ए बटा साइन ए इसके बदले ये लिखाया काई कि इसका फर्मूला होता है कोटे के ना वहाँ पे देखिए और माइनस ये कोस का कोस ए लिखेंगे और बटे का बटे अब ये देखें ये कोस का भी लिखायगा कोस ए बटा साइन ए क Tiny कीendo best वर्मूला होता है और यह लिखार और यह लिखाएगा हमाफ देखिए क्या करेंगे दोनों में से कुर्स को मन निंकाल लेंगे इसलिए आप को सब्सक्राइबropolा होता है इसलिए ढहीं हो निकालेंगे आप देखिय क्या नीकालें लूटरसाइन एंड़ बचे गा और माइनस और यह कोघ Erb निकल गया और फिर निचे इसमें वह कोट सो कुमन निकल लेंगे वह समय विशन देखिया वंड़ा साइन इसमें भी बच गया और अब ait यहाँ भी one हो गया काहिकि हाँ पर qos common दिये हैं अब यह को से cancel हो जागा qos e close से cancel हो गया तो देखिए यहाँ पर बच कह गया one बटा sign a फिर minus बचा और बटा अब नीचे भी one बटा sign a और plus बचा plus one बचा ना तब देखिए one बटा sign के फर्मुला का होता है वन बटा साइन थिटा का फर्मूला होता है कोशेक थिटा याद रखेगा तो वन बटा साइन का फर्मूला का हो जगा कोशेक थिटा अब यहां माइनस है ता माइनस लिख लेजिए अब इसका भी हो जगा वन बटा साइन का फर्मुला का होता है कोसेक ठीटा ठीटा के ज़रापर हम का लिखेंगे अब यहां पर लिखेंगे कोसेक ए अब ब्लस बन तो देखिए आपका आ गया ना आरेचेस इस परकार हम इसको पूर्प करेंगे ना शलिए इसको उतार लिजी झाल